गुल मॉर्निंग एवरिवन तो हम पढ़े थे अपना 10th क्लास का चैप्टर नमबर 2 अमल सारक एवं लबन पहली वीडियो में मैंने अमल सारक और लबन को शुरू किया था और उसमें सूचक पढ़े थे हमें कि ब्राकरतिक सूचक क्या होते हैं और मानव निर्मित या संसले सूचक क्या होते हैं आज हम सुरू करते हैं अपना चैप्टर नमबर 2 का सेकिंड पार्ट कहलो या उसका दूसरा बाग जिसमें हम पढ़ेंगे अमल तो चलो सुरू करते हैं अमल क्या है अमल कोई बी ऐसा पदात जो स्वाग में खटा होगा वो अमल होता है आपने दिखा को संतरा ले कंधी जो घ्रिanka कोई बी ऐसी चीजी जो घटी है उसमें कोई नैं कोई अमल होता है और उस अमल के का नहीं उसके अंदर जो घटा अंडर स्वाथ है घर्टा अमल का ही स्वाथ करता होता है जिसके का ने वह स्वाथम openings माल में लगता है तो जितने भी छप्ती की ए heh जिसको जोंती है लोबी लाता है लोता जयशए तो उसके अंदर good check कैने का मतलब क्या है कोई भी चीज जो खटी है और the आंगर जो उते हैं और नमकीन हो उसमें laban है तो हम लवन पढ़ेंगे अगर कोई चीज कड़वी है तो उसमें कहीं न कहीं सारक मौजूद है तो हम सारक के बारे में पढ़ेंगे अब जो अमल है अमल पर स्वाद खटा होता है तो जो भी चीज खटी है उसमें अमल है यह अलग बात है कि अमल उसमें कौन सा है क्योंकि अमल कोई एक नहीं होता, अमल बहुत सारे हैं, अलग-लग परकार के हैं, तो कहने का मतलब क्या अमल क्या है, कोई नी ऐसा अपदार्थ जो स्वाद में खटा होता है, वो अमल है, अमल दो तरह के क्या सकते हैं, वैसे तो उनके गुनों के अदार पे अलग-लग परकार के होते ज़नृ में मिलता है उसको बोलते हैं कार्भनिक अमल जैसे संत्रे के अंदर इमली के अंदर खाट्वाइस थो और है या देहाल है निम्गों जो पेजानृत हो में मोझद राया है वो प्रकर्ति ने दिये हैं मतलब जानवरों मिलेंगे या पेड़ को दो मिलेंगे दूसरा दूसरा प्रकार का अमल है वह खनीच अमल पित्वी में जो खनीच होते हैं खनीच बहुत सारे हैं जितनी भी जो जैसे लोग अचांदी तामब आइडोजन ऑक्सीजन यह स अमल का निर्मान मनुष्य में अपने आप से करवाया इसका मतलब वह मानौनिर्मित है तो मनल एक्जामपल देखिए जैसे सिर्के में सिर्के में भी यह तो है निंबू के अंदर सिट्रिक एशिड होता है दई के अंदर लेक्टिक एशिड होता है टो पारम बात परे खनीच अमल कीद तो तीन प्रकार प्रकार खनीचांमल होता है मनेकरदु लुर्ट चैनिट։रीक आमल जिसका स्तत्र है ऑच तो यह पर नाइडरिक आमल्ट इसका सुत्र होता है Enter e3 को तरह है हाइ्डुट्वлек्वडरिक आमलिक चीसका सुत्र होता है एट सी एल तो ये तीन जो है जो ये तीन है ये खनीज आमल है और ये तीनों ही परबल आमल होते हैं परबल आमल का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा स्ट्रोंग है खाने योगिन नहीं है हम इनको कंज्यूम नहीं कर सकते हैं उनको हम कंज्यूम कर सकते हैं उनका हमारे ओपर इतना ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता ही हमारा स्वास्थ्ते के ऊपर इस इनका प्रभाव नहीं पड़ता लेकिन जो खनीज अमल होते हैं वह बहुत ही ज्यादा खदरना होते हैं अमल का मतलब एसीड तेजा तो यह होते हैं तो तीन प्रगार के थे सब्सक्राइब करवोनिक अमल कर पह मतला राते हैं दो बहुत ही बहुत है कारवोनिक और कारवोनिक वह तो खनीज अमल करबोनिक यह लेकिन यह दूर्बल नहीं होता है अघ्टे को लिखा रहें परभल दूर्बल परभल का मतलब होता है पावर्फूल जिसकी संता अधिक है जो ज्यादा स्ट्रोंग है तो उसको बहुते हैं प्रबल अमल या जैसे यह प्रबल अमल है क्यों क्योंकि इनकी पावर्फूल है और जो कार्बनिक अमल होते हैं यह जो जानुरों में मिलते हैं और यही कारण है कि वो पेड़कोद और जानुरों में मिलते हैं कि हमारा श्रीर या जानुरों का श्रीर अधिक परबल अमल को परदास्त नहीं कर सकता उसके बाद बात करते हैं सांद्र कखा तनुकृत अमल क्या होता है सांद्र का मतलब उता कंसंट्रेटिड एसीड सांद्र अमल का मतलब है कंसंट्रेटिड एसीड मतलब ऐसा अमल जिस आमल मतलब ऐसा जिसमें पानी की मात्रा अधिक होती है उसको बोलते हैं तनुकृत आमल जैसे यह कहलो मालों कोई गाड़ी चीज है और उसको अपने तुरह सब पतला करना है जैसे काट्याना की पान दूध में तुरह पानी मिला लो ज्यादा गाड़ा सा दूध है तो वह क् उसका गाड़ा पन या उसकी समता तोड़ी काम हो जाएगी तो पानी मिलाने से तो यह समुझे लो उसका तनुकृत कर दिया तो ऐसी दिया आमल जो होता है जिसकी समता अधिक होती है वो संद्र आमल होता है और जिसकी समता कम होती है संद्र मतलब पानी डालने से समता कम हो कि जो सांद्र होगा वह प्रबल होगा सीधिय और तनुकृत होगा तनुकृत होगा दुरुबल होगा तनुकृत का मतला उसमें पानी डाल दिया है तो पानी डालने से इसकी सम्ता हो जाएगी कम तो वह दूरुमल ठीक है हम जो लैब में अमल-yews करते हैं अपनी क्योंकि नहीं कर सकते च्योंकि वह बहुत ज्यादा खतरनाग करना ज्यादा बहुत ज्यादा गोर पानी के बराबर कमा मतलब यहते हैं बहुत दिकॉत अवह पानी कन को साख district किसी अमल का तनुकरन करते हैं तो तनुकरन करते समय हम पानी को अमल में नहीं मिलाते बात याद रखना पानी को अमल में नहीं मिलाएंगे जैसे यह टेस्ट चूब ले ली इसमें अमने अमल ले लिए उपर से पानी नहीं मिलाएंगे क्यों नहीं मिलाएंगे क्यों कि जब पानी को अमल में मिला जाता है तो उसमा सेफी अभी करिया होती यह है एक ड़ास्थ आपके से जिससे हमारे कपड़ों को और हमारे सरीर को नुक्षान को हो सकता है तो हम तनुकरन कैसे करते हैं तनुकरन करने का दूसरा तरीका पेपर में भी आया है कि अमल के तनुकन के लिए हम जल को पानी में नहीं मिलाते हैं जब कि अमल को पानी में मिलाते हैं ऐसा तो ऐसा इसलिए क्योंकि जब भी अमल को पानी में मिलाया जाएगा तो उसमा से भी अभी किरिया होती है अगर पानी को अमल में मिला दिया तो देखो पानी मिलाया ने बता बाब बन जाएगा वह बाब जड़के से बार आती है तो साथ में अब अमल को भी अपने साथ ले आए और हमारे कपड़ों पर या हमारे स्विप पर कहीं भी गिरेगा तो हमें नुक्षान वह सब्सक्रा है हम पानी को टेस्टिउम में ले देंगे पहले जलब ले लीड़िया हमें निरे और दिर्डरे से सब्सक्रां साथ दिरे जिसमें अमल मिलाएगे जब इसमें अमल दीरे-दीरे से जाएगा तो उसमा से भी अभी गिरिया तो होगी लेकिन जब दीरे-दीरे से जाएगा ना तो जो उसमा निकलेगी अभी आँ तो जल है तो जल उसमा को आवसोसित कर लेगा तो आवसोसित कर लेगा तो जल की वास्त इतनी जादा नहीं बने वह भी टेस्ट की डीवार रूती है इस दीवारके साथ दीरे-दीरे से क्यों वह दीरे-दीरे मिलाने से उस्मा भी दीरे-दीरे ही निकलेगी और वह जल आवसोषित कर लेगा जिससे यह जल First में अगर बदलेगा वह तो वह दिडह दिरेवास बने दी तो सहरा जल्द यह अम्ल बार लियाएगा जिससे हमें कोई उचान नहीं होगा इस परकार हम अम्लकात कर लोकरन करते हैं यह बात यार अपना वही उसके बाद जो आम्ल होते हैं उनका जो जो पैटिंग होती है उनकी बोतल जो होती है अम्लकी उनके उपर कुछ डंगरर साइन मड़े होते हैं कैसा साइन मिलेगफ एक एससाता होता है इस प्ल है अभी सकाफिंदकी सब्सक्र Enjoy the page ऑफे 10 टौट पर सब्सक्राइब और कोछ पंसारइए थी घर N à जाओ फिर जाएगा नहीं तो हाथ के आर्पार निकल जाएगा यह स्किन को काट दीम तीजाब है यह और आप लोगों को पता ही यह तेजाब कितना खतरनात होता है तो देखो यह दिखा रख है इस साइन से अगर इस टैस्ट्टूब में से इसके उपर गिरा तो हाथ कट जाएगा और यह कोई दातुर या कोई पत्था दिखा रखाए इसके उपर गिरेगा तो इसका भी समसार कर ना हो जाएगा यह पर में आतुक रहा है यह ऐसा इससा शाइन बना हुआ और उच्छा था कि इस चित्र क्या दिखाता है चेकर वी अब आके हम पड़ते हैं पर देंगा कि नेले लिटमस पतर निलवे लिटमस पतर को ला कर देथा है हैं अगर हम एक किशी कण याल दालें तो यह जो जल है जो यह कंखा करके सुचानल है जल जो है वो गार्टु से अभिक्रिया करके घाकु के साथ अभिक्रिया करके हाईडोजन गयास पुक्तपन करते हैं कोई भी है वह धातू से अभिक्रिया करके हाईडोजन गयास पुक्तपन करें गारे Science आपने एक टैस्ट तूब लिए, टैस्ट तूब में जिंक के ठोड़े से पीशीज रग लिए, और ऊपर से हमने जाल गए इसमें सुल्फियूरिक अमल, डायूट तो शल्टिट कर लेना है तनुकृत कैसे करेंगे अभी मैंने तरीका बताया था ऐसे करेंगी तो क्या करेंगी हमने लेली टेस्ट्रूब में के कुछ तो अब इक लिए और वी इस निदे यह इस निदी ये इस निदे भी सापूं का पाने क्योंकि उलें पता है जब कि सब्सक्राइब सब्सक्राइब गुज़ाएं और इन बुलबलों के अंदर कोई न कोई गैस है अब ये पता लगाने के लिए कि कौन सी गैस है उन बुलबलों के पास जार विए न सही तो यह जो पुलबला है एक्टम चट चट की दमनी से फट जाएगा वह साउंड आए दिया जैसे चट चट की आवाद से यह जो पुलबले है यह फट जाएंगे और चट चट की दमनी से हमेंसे हाइडोजन गैस नहीं चलती है और कोई गैस नहीं जलती इसका मतलब हमें पता चल जाएगा कि इन पुलबलों के अंदर हाइडोजन गैस थी तो हम कह सकते हैं कि दातों ने अमिल के साथ भी किरिया करते कौन सी गैस बनाई है देख लेते हैं जैसे जिंग लेडिया में जैड़न प्लस हैस्टू एस्टू ए कोई भी आमल ले लो और कोई भी दातू ले लो सब में लाउन बनेगा यह अलग बात है कि जो दातू लेंगे लाउन उसी दातू का बनेगा जैसे अगर हम यहां पे सोडियम दातू लेते और S2SO4 आमल लेते तो बढ़ता हमारे पास Na2SO4 ठीक भी और साथ में हाइडोजन गैस निकल जाती है समझके चाहिए अमल कोई दूसरा ले लो एक सीयल ले लो एक सीयल के साथ सोडियम दातू ले लो तो बढ़ेगा एन एसीयल है और हाइडोजन गैस निकलेगी कमकाली सुभी करना है सब्सक्राइब नहीं किया वैसे बता रहा हूं बस कोई भी अमल ले ल इंपोर्टेंट पेपर में आज पा है कि दातू की अमल से बिखिया वही कोई गैस बनती है तो उस गैस के प्रिक्षण के लिए बताइए हम कैसी प्रिक्षण करेंगे तो प्रिक्षण यही है कि उस गैस के पास जलती मुम बत्ति ले जाओ अगर वो गैस चटट चट की द चाहिए को सिर्के और निम्बूबरस शंतरे के जूस को इनको कभी भिदाको AM नहीं रखना चाहिए क्यों क्यों हमें पता चलिए कि इन पछर्पे उता हैं व्य Pokémon puts the war में तो प्र। यह दूसमें कोई द्याइब द्धात करने मांभ कर देगा जिस्ट छो हमारे श्रीर के उपर विप्रीत प्रबाव डाल सकता है मतलब फूड को इसके बाद है जातू कार्बोनेट के साथ अभी गिर्या मतलब धातू का अमल जो है क्या बनेगा इसमें कोई बनेगा ठीक है और इसमें कार्बोनेट ले लो दातू कार्बोनेट मतलब क्या कार्बोनेट होता है कार्बोनेट को कोई भी दातू कार्बोनेट कार्बोनेट को और उसकी अमल से अभी क्रिया करवा के देखो झाल तो जैसे हमने ले लिया सोडियम कार्बोनेट या कैल्शियम कार्बोनेट ले लो 0.5 ग्राम ले लो टेस्ट चूर के अंदर ठीक है और इसके अंदर ओपर से डाल दिया हमने अग्ड डाइलूट तो इसके पानी से बुजारेंगे तो बुजा देंगे अब जलती मुंबती आप लोग इसके पास लेके जाओगे तो यह जलती मुंबती को बुजा देंगे और जलती चीज़ा वो एक ही गयाती है और वह पता चल जाएगा कि अमल गातू कार्पोनेट से अभी इता करके कार्पोनेट गयस बनाता है तो यह उसकती है जिसने सोडियम का कार्बोनेट कैलसियुम का कार्बोनेट तो अमल कोई ले लो एच सीयल हमें लिया एन ने की निकलती है और कार्बन डाक्साइड गैस की पहचान करने के लिए एक तो यही है कि कार्बन डाक्साइड गैस को अगर जलती मुवथती के पास ने जाओगे तो यह जलती मुवथती को बुझा देगी दूसरा तरीका क्या है क्या पैचाने का पानी होता है पहले वीडियो में पड़ चुके चुन्ने के पानी का सुत्र होता है तो तो क्या बन जाएगा चैल्सियम करों बन जाएगा और चुनने का पानी तू दिया रंता हो जाएगा क्या यह टैस्टूब है इसमें लाइंग वाटर है चुनने का पानी यह था इसमें और इसमें से नड़ी द्वारा कार्वन डाकसाइड इस भेज दी तो पहले यह क्लिएर होता है साफ बिल्कुन क्यों क्योंकि बं जाएगा ठीक है बात समझ में आएगी कैसिं कारबनेट और 2 यह बन गया के कारनी दूदिया सा दिखाइए देगा यह कर्मिन डाक्साइड के प्रिक्षण के लिए प्रियूब की जाती है कि हम कैसे बता हूई है जो गैस बनी है क्योंड में पानी से गुज्जार तो अगर चुनने का पानी दूदिया तो समझ लो वह गैस कार्मन डाकसाइड गैस होती है अगर हम इस अभीगिरिया में कर्मन डाकसाइड गैस को इसमें गुजारने से ना रोके मतलब गुजारते ही रहे गुजारते ही रहे तो क्या हो जाएगा तो बन जाएगा चैल्सियम हाइडोजन कार्वनेट बन जाएगा और जो दूर गया था वह समाख बूजाएगा क्योंकि यह तो पाने में आदुन नशीर था इसलिए दूर बन गया था अब ये जो बना है अत्यति कार्मन डाकसाइड गुजारने से जो बनता है वो बनता है हम देखते हैं सोलियम देखो दातों कर्बोनेट के साथ अधी क्रिया उती है यहां यूदों कर्बोनेट कैसे यह तो कर्बोनेट परिए कोई वी जैसे एक और दो इसका कार्बोनेट कोई कार्बॉनेट तो अब यह अब सब्सक्राइब और जल का निर्मान होता है देखो अमल का जो परभाव होता है और जो सारक का प्रबाव होता है वो बिल्कुल उल्टा होता है एक दुसरे के विप्रीत होता है अब देखो हमने इन दुनों को आपसमे मिला दिया तो सारक क्या करेगा आमर की संथा को कम करेगा मतलब उसकी पावर को कम करने की कोशिश करेगा तो दोनों ही एक दुसरे की सं उदासी करन अभीक्रिया का मतलब है किसी अमल चारग के बीच अभीक्रिया क्यों उदासी करन पावर समाप को जाती है और ज्यूर उन्हें होती है जैसे अमलह ले लो और हमने सारक ले गिया एन ए ओ एज तो बनेगा क्या एन ए ए सी एल लवन बनेगा और साथ में बन गया एज तू ओ यह बन जाएगा भई ठीक है एन एसके लवन है एक को बार निकल जाएगा यह एक उद्रासीनी करन अभी किरिया होती है अब दातू अक्साइड अक्साइड होता है इसके बार है दातू ऑक्साइड को यह अमल ले गिया हमने अब दाते ले लो दातु औक साइड ले लो तो हमें वही चीज प्राफ था अगर तो वही चीज़ प्राइब होती है जो सारक के साथ अभी किरिया में प्राइब होई थी मतलब लवन तथा जल प्राइब होता है अब ले लिया हमें जैसे एक साथ और हम ले ले धातू ऑकसाइब कोई भी ले लो एमजी ओ मैंगी चिल तो बनेगाट ऑर सुटिय और रही तो यह देखेंगा रवन होता है ऐस मेंग होचल घाधो बहो एक साइड है तो बनेगाट नेगाट तो बनेगाट एनगी शी तो दो आएस स्टो यह तो यह जल बना अब देखो यह अभी दिया और यह विक्रिया सेम दी इसमें अमल इसमें लवन जल जल एक फरक्षा इसमें शारक और दातु उक्साइड का तो हम कह सकते हैं कि दातु उक्साइड जो होते हैं सारी अपरवर्ती के होते हैं सारी परवर्ती के होते हैं सारी ऑक्साइड के बजाए अगर आफ दातु हईडॉक्साइड ले लोके उसमें भी यही इसेम अभी के लिए होती हैं तो इसमें यही होएगा लगना का निकमान होगा एंजु सी एल टू और प्लस एच तू ओ इसका मतलब क्या है दातु हाइड ऑक्साइड और दातु ओक्साइड दोनों ही सारी प्रवर्ति के होते हैं प्रवर्ति का है इसलिए इसका प्रियोग रूप में करते हैं प्रती अमल प्रती अमला जाती है तो उस जनको दूर करने के लिए हम कोई ठाल जटेक है तो वह डो प्रति अमल की बने होती है और जो इसका बनावता है अधिकतर प्रती अमल बनाए जाते हैं जलन वह जाएगी जैलोशील में क्या होता है उसमें दापू है यह ज्यादातर क्या होता है यह जो अंगल होते हैं उनका प्रभाव संसारत होता है संसारत का मतलब है अगर वह किसी दापू के उपर या किसी पत्थर के उपर लगते रही लगतार गिरते रहे तो वह पत्थर है दिरे दिरे टूटकर बुर्गुरा होकर वह निकलना सुरू कर देगा मतलब संसारत होकर तूटना सुरू कर देगा इसलिए हम कह सकते हैं कि अमल का प्रभाव संसारत है किसी पत्थर पे अमल डालके देख लो तो वह दिरे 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 उसको गलाना सुरू कर देगा और व कभी भी अमल को नहीं रखते रहां कि अभी चिरिया करने लवन और हायलोजन गैस बनाता है इसलिए अब तो लपते हैं वह बहुत जाँ से अमल होते हैं मैं बता चुका हूँ खिर्जाड़ में रोते हूं यूज़ कर लेकिन हम उनका तनुकंड कर लेते हैं तनुकंड कैसे करते हैं जो भी पूरा हमने पढ़ लिया है और आम में के गुन क्या होते हैं कि उसमें पढ़ लेना वेडियो को अच्छे से देख लेना सब कुछ समझ में आएगा क्योंकि मैं जो पढ़ा रहा हूं वह बिल्कुल जड़ से पड़ा रहा हूं, उढ़ा के की चीज कहा से आई, उसे क्या बना, अगे उसे और कुन कुन से योगिकों का निर्मान होगा, खीक है, तो कोई भी चीज को रूट से ही पड़ोगे, जड़ से पड़ोगे, तब ही चीजे समझ में आती है, खीक है, तो आज के लिए इतना ही, चैनल को, अगर वीडियो अच्छी लगते हैं, चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, ओके, थेंक्यू,